संत और संप्रदाय, संत और संप्रदाय ये टॉपिक पढ़ते हो साथियों आप। इसमें आप संप्रदायों के साथ में एक पढ़ते हो साथियों, इनके दर्शन चलते हैं। दर्शनों की अगर मैं बात करूँ तो आपने पढ़े होंगे अद्वैतवाद, विशिष्ट अद्वैतवाद, शुद्धाद्वैतवाद, द्वैताद्वैतवाद, द्वैतवाद, इस प्रकार से ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और साथियों ये पूछा जाता है कि ये कौन से संप्रदाय से संबंधित है। एक तरफ दर्शन पूछे जाते हैं, एक तरफ संप्रदाय दिए जाते हैं। तो मैं आपको, अगर आपको समझ में आता है तो मैं आपको शानदार एक तरीका बताने वाला हूँ जो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा साथियों। एक तरफ मैं आपको दर्शन बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ दर्शन, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको दर्शन बताने वाला हूँ। दर्शन में आपको कुछ नहीं करना है, आप सब जानते हो ए बी सी डी और आपको एक और डी लगा देना है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये मैंने क्यों लिखे हैं, इनसे क्या बनने वाला है। तो साथियों ए से बनने वाला है अद्वैतवाद। ए से क्या बनने वाला है आपको याद रखना है, ए से बनने वाला है अद्वैतवाद, ठीक है। बहुत कम समय में साथियों मैं आपका एक बहुत बड़ा जो इंपॉर्टेंट ये बिंदु था इसको कंप्लीट करवाने वाला हूँ। बी से बनेगा साथियों, आपको मैं बता देता हूँ विशिष्टाद्वैतवाद। क्या बनने वाला है? विशिष्टाद्वैतवाद बनने वाला है, आप इसको ध्यान रखना है। सी से बनेगा साथियों शुद्धाद्वैतवाद, सुना होगा आपने, शुद्धाद्वैतवाद ये बनने वाला है। डी से बनने वाला है साथियों द्वैताद्वैतवाद, द्वैता द्वैतवाद ये बनने वाला है। अब एक डी और बचा है तो इससे बनेगा साथियों द्वैतवाद। इससे क्या बनेगा? द्वैतवाद। अब आप एक तो इस द्वैताद्वैतवाद में और द्वैतवाद में कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन आपको ऐसा एक ही ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप उससे मिलान करके देख लोगे। तीन ऑप्शन आने चाहिए, चौथा ऑप्शन आप आसानी से बता सकते हैं। अब साथियों A B C D D लिखा है, इनके नीचे आपको लिखना है, मैं आपको बता देता हूँ इनके नीचे आपको क्या लिखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ जिससे कि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। इनके नीचे आपको लिखना है साथियों, ए के नीचे आपको लिखना है, एक नाम याद रखना है एस, बी के नीचे आर, सी के नीचे वी और डी के नीचे एन। ये एक शॉर्ट में अगर मैं बात करूं तो सरवन नाम बन गया है, ठीक है। डी के नीचे आप लिख सकते हो एम, सरवन मीना लगा सकते हो आप, ठीक है। अब इससे क्या बनने वाला है आप देखिए, बिल्कुल आपको कुछ नहीं करना है। देखो एस से तो बन जाएगा शंकराचार्य, एस से क्या बन जाएगा बताओ, शंकराचार्य। एस से क्या बन जाएगा? शंकराचार्य। तो शंकराचार्य का जो दर्शन है उसे किस नाम से जाना जाता है? अद्वैतवाद के नाम से जाना जाता है। आर से बन जाएगा साथियों, आर से बन जाएगा रामानंद, जिसे आप रामानुज भी कह सकते हो, रामानुज संप्रदाय कह सकते हो या रामानंद कह सकते हो, ठीक है। तो रामानुज संप्रदाय का जो दर्शन है उसे किस नाम से जाना जाता है? विशिष्टाद्वैतवाद के नाम से जाना जाता है। और साथियों बी से बनेगा वल्लभाचार्य, बी से क्या बनेगा? वल्लभाचार्य। और वल्लभाचार्य का जो दर्शन बन गया वो कौन सा बन गया? शुद्धाद्वैतवाद बन गया। और साथियों एन से बनने वाला है निम्बार्काचार्य, निम्बार्काचार्य, और निम्बार्काचार्य का जो दर्शन बनेगा उसे जाना जाएगा साथियों द्वैताद्वैत के नाम से, और एम से बन जाएगा साथियों माधवाचार्य, माधवाचार्य। और माधवाचार्य का जो दर्शन बन जाएगा उसे द्वैतवाद कहा जाएगा। अब देखो ये बड़ा है द्वैतवाद, तो सबसे पहले बड़ा आता है और उसके बाद द्वैतवाद आता है। तो इस तरीके से आप इस छोटी सी TRICK के माध्यम से आप इन दर्शन और संप्रदायों को याद रख सकते हो। ये TRICK आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। ओके।